Hello students, how are you? This is CBSE Science Classes for class 8 and it is our part number 3 of chapter number 7 Conservation of Plants and Life. इस पार्ट से पहले हमने biosphere reserve के बारे में पढ़ लिया था कि biosphere reserve क्या होते हैं, biosphere reserve में कौन-कौन से flora and fauna पाए जाते हैं। flora and fauna का अर्थ होता है वहाँ पर पाए जाने वाली वनस्पति और प्राणी जात। इनके बारे में हमने देख लिया था कि किस प्रकार के जीव जंतु वहाँ पर पाए जाते हैं और साथ में endemic species क्या होती है, इसकी डेफिनेशन आपको ज़रूर आनी चाहिए। endemic species वे प्रजातियाँ होती हैं किसी भी प्रकार की जाति की जो कि किसी एक विशेष पर्टिकुलर एरिया में विशेष रूप से पाई जाती हैं। ऐसी स्पीसीज को हम endemic species कहते हैं। तो हमने देखा था कि जो वाइल्ड मैंगो है, जाइंट स्क्वायरल है, कुछ ऐसे जीव है जो अपने पंचमढ़ी biosphere reserve में endemic species है, वहाँ की विशेष क्षेत्रीय प्रजातियाँ हैं। ठीक है, तो अब हम यहाँ पे शुरू करने वाले हैं point number 7.7 wildlife sanctuary. ठीक है, Soon Paheli sees a board with Pachmarhi wildlife sanctuary written on it. जब वे biosphere reserve में घूम रहे थे तो पहेली को वहाँ पर एक बोर्ड दिखाई देता है जिसके ऊपर लिखा होता है Pachmarhi wildlife sanctuary. Professor Ahmed explain that killing, poaching or capturing animals in general is strictly prohibited and punishable by law in all such place. तो प्रोफेसर अहमद ने उनको एक्सप्लेन करके बताया कि ऐसे एरिया में wildlife sanctuary में एनिमल्स को पकड़ना, उनको कैप्चर करना पोचिंग के लिए, पोचिंग करना मतलब होता है कि यदि आप किसी एनिमल को उसके सींग प्राप्त करने के लिए, उसके खाल प्राप्त करने के लिए या अन्य कोई लाभदायक वस्तु प्राप्त करने के लिए उसका शिकार करते हैं तो उसे पोचिंग कहते हैं। तो यहाँ पर इस तरह की जो क्रियाएं होती हैं वे बिल्कुल प्रोहिबिटेड होती हैं। बहुत स्ट्रांगली यहाँ पर नियम कानून बनाए गए हैं और उनके अनुसार आपको दंड भी मिल सकता है। Wildlife sanctuaries like reserve forest provide protection and suitable living conditions to wild animals. आपकी जो wildlife sanctuary होती है, वन्य जीव अभ्यारण्य होते हैं, ये फॉरेस्ट के कुछ रिजर्व पार्ट होते हैं, कुछ आरक्षित क्षेत्र होते हैं जहाँ पर जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं, जंगली जीव होते हैं, उनको रहने के लिए वे पर्याप्त मात्रा में उपयुक्त तरीके से नेचुरल कंडीशन प्रोवाइड कराते हैं। यहाँ पर बाहर के लोगों का आना और जाना बिल्कुल निषिद्ध होता है। He also tells them that people living in wildlife sanctuaries are allowed to do certain activities such as grazing by their livestock. और उन्होंने आल्सो जो प्रोफेसर अहमद थे उनके साथ उन्होंने उनको ये भी बताया कि जो wildlife sanctuary में लोग रहते हैं, आदिवासी लोग वगैरह वहाँ पर रहते हैं, तो उनको कुछ एक्टिविटीज़ करने की वहाँ पर छूट होती है, जैसे कि लाइव स्टॉक, यानी कि वो अपने जो पशु होते हैं उनको चरा सकते हैं, वहाँ पर उनकी ग्रेजिंग करा सकते हैं। इसके अलावा वे जो मेडिकल प्लांट होते हैं, यानी कि जिनसे दवाएं बनती हैं, जड़ी बूटियाँ होती हैं, या फायरवुड के लिए वे सूखी लकड़ी वहाँ पर कलेक्ट कर सकते हैं, ऐसा प्रोफेसर अहमद ने बच्चों को बताया।
Some of the threatened wild animals like black buck, white-eyed buck, elephant, golden cat, pink-headed duck, gharial, marsh crocodile, python, rhinoceros, etc are protected and preserved in our wildlife sanctuary. तो हमने जो कंसेप्ट पढ़ा है पहले कि wildlife sanctuary क्यों बनाई जाती है, तो हमारे जो कुछ थ्रेटेंड वाइल्ड एनिमल्स होते हैं, मतलब जिनके जीवन को संकट है, जिनके जीवन को खतरा है, जो विलुप्त होने की कगार पर है, जैसे कि आपके ब्लैक बक है, वाइट आइड बक है, ये आपके हिरण होते हैं, ठीक है, एक ब्लैक कलर का होता है हिरण पूरा, और ये आपके वाइट आइड सफ़ेद आंखों वाला बक होता है। एलिफेंट होते हैं, एलिफेंट को उनके दांतों के लिए शिकार किया जाता है, उनको मार दिया जाता है। गोल्डन कैट, सुनहरी बिल्ली यहाँ पर पाई जाती है। पिंक हेडेड डक, एक बहुत सुंदर पिंक हेड वाली डक यानी बतख यहाँ पर मिलती है। घड़ियाल यहाँ पर होते हैं। मार्श क्रोकोडाइल यानी कि दलदल में रहने वाले जो मगरमच्छ होते हैं वे भी यहाँ पर पाए जाते हैं। पाइथन, राइनोसिरोस, राइनोसिरोस का मतलब होता है गेंडा। ये जो गेंडे होते हैं इनकी खाल बहुत महंगी बिकती है, इनके सींग वगैरह के लिए भी इनका शिकार किया जाता है। तो ये सभी थ्रेट एंड वाइल्ड एनिमल्स को बहुत अच्छे से यहाँ पर प्रोटेक्ट किया जाता है और प्रिजर्व किया जाता है, संरक्षित किया जाता है। Indian sanctuaries have unique landscape. हमारी जो भारतीय अभ्यारण्य है इनका लैंडस्केप, इनकी जो बनावट है या इनकी जो ज़मीन है वह बहुत विचित्र है। ब्रॉड लेवल फॉरेस्ट, यहाँ पर बहुत लंबे चौड़े फॉरेस्ट पाए जाते हैं। माउंटेन फॉरेस्ट होते हैं यानी कुछ जंगल पर्वतों पर पाए जाते हैं, उनको भी हमने wildlife sanctuary के रूप में प्रिजर्व किया है। साथ में बुश लैंड भी होते हैं, जैसे कि हमारे थार के रेगिस्तान में डेजर्ट सेंचुरी बनाई गई है राजस्थान में। और साथ में डेल्टाज ऑफ बिग रिवर्स, जैसे हमारे गंगा का सुंदरवन डेल्टा है, वहाँ पर भी सेंचुरी बनाई गई है। वहाँ की जो flora and fauna है और जो बायोडाइवर्सिटी है उसको कंजर्व करने के लिए। It is a pity that even protected forest are not safe because people living in the neighborhood encroach upon them and destroy them. तो यहाँ पर एक बहुत दुख वाली बात है कि जो प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट है वे भी बिल्कुल सेफ नहीं है, क्योंकि उनमें लोग क्या हैं, जो आसपास नेबरहुड में लोग रहते हैं वे उनमें घुस जाते हैं और उनको नष्ट करने की कोशिश करते हैं या नष्ट कर देते हैं। Children are reminded of their visit to the zoo. Children ने याद किया जब वे कहाँ गए थे, जू में गए थे, चिड़ियाघर को देखने गए थे, तो उस चीज़ को उन्होंने याद किया। They recall that zoos are also places where animals receive protection. तो उन्होंने कहा कि जू भी एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर एनिमल्स को प्रोटेक्ट किया जाता है, उनको संरक्षण दिया जाता है। What is difference between a zoo and a wildlife sanctuary. तो यहाँ पर बुजुर्ग कहता है कि जू में, चिड़ियाघर में और एक वन्य जीव अभ्यारण्य में क्या अंतर होता है। वहाँ भी हम एनिमल्स को प्रोटेक्ट करते हैं और यहाँ भी प्रोटेक्ट करते हैं। देन इसको हम आगे अभी समझने वाले हैं, तो अभी एक्टिविटी 7.7 पढ़ लेते हैं। Visit a nearby zoo. तो आपके आसपास कोई जू है यदि, तो आप उसको ज़रूर विजिट कीजिए, उसमें यात्रा कीजिए। Observe the conditions provided to the animals. और यहाँ पर जो जानवर रहते हैं उनको जो परिस्थितियाँ प्रोवाइड की गई हैं, किस तरह से उन्हें रखा जाता है, उनकी देखभाल की जाती है, उनको आप अच्छे से ऑब्जर्व करो, निरीक्षण करो।
Were the suitable for the animals, क्या ये जो कंडीशंस उनको दी जा रही है ये एनिमल्स के लिए सूटेबल है, उपयुक्त है या उनमें कुछ कमियां हैं? Can animals live in artificial setting instead of their natural habitat? यहाँ पर जू में यहाँ पर आर्टिफिशियल सेटिंग की जाती है, बहुत छोटे पिंजरे में उनको रखा जाता है। तो क्या ये जो जंगली जानवर होते हैं उनके नेचुरल हैबिटेट की बजाय आर्टिफिशियल सेटिंग में अच्छे से रह सकते हैं क्या? In your opinion will the animals be comfortable in a zoo और इन देयर नेचुरल हैबिटेट? तो आपके ओपिनियन के अनुसार, आपके मत के अनुसार एनिमल्स कहाँ पर ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं, कहाँ पर ज़्यादा आराम महसूस करते हैं, एक जू के अंदर या नेचुरल हैबिटेट के अंदर? तो आप यहाँ पर निश्चित रूप से समझ गए होंगे कि जो जू होते हैं वहाँ पर आर्टिफिशियल कंडीशंस में एनिमल्स को रखा जाता है, उनको चरने के लिए, घूमने के लिए और अपने क्रियाकलाप करने के लिए बहुत कम स्पेस मिलता है, उनको पिंजरे में रखा जाता है। तो यहाँ पर एनिमल्स के लिए अच्छा नहीं होता है, उनको वहाँ पर अच्छा नहीं लगता है। तो उनको नेचुरल हैबिटेट में, जैसे कि हमारे wildlife sanctuaries होती हैं, इनमें रखना ज़्यादा बेटर होता है, क्योंकि नेचुरल हैबिटेट में दे आर मोर कंफर्टेबल, वे वहाँ पर ज़्यादा आरामदायक महसूस करते हैं। Then we come to our next topic 7.8 national park. हमारे जो राष्ट्रीय पार्क होते हैं उनके बारे में थोड़ा पढ़ने वाले हैं। On the road side there was another board on which was written Satpura National Park. अब रोड साइड पर, मतलब जब वे आगे बढ़ रहे थे तो उन्हें आगे एक बोर्ड दिखाई दिया, उसके ऊपर लिखा हुआ था Satpura National Park. Children were now eager to go there. Madhav ji tells them that these reserves are large and diverse enough to protect whole sets of ecosystem. तो माधव जी ने उनको कहा कि ये जो रिजर्व्स हैं, ये जो संरक्षित क्षेत्र है, बहुत बड़े होते हैं और काफ़ी डाइवर्स होते हैं, काफ़ी विविधताएं इनमें पाई जाती हैं और ये सभी प्रकार के इकोसिस्टम को यहाँ पर प्रोटेक्ट करने के लिए काफ़ी पर्याप्त स्पेस इनमें होता है। They preserve flora, fauna, landscape and historic objects of an area. किसी भी नेशनल पार्क के अंदर जो flora fauna होती है, मतलब जो वनस्पति होती है, जीव जंतु होते हैं, वहाँ की जो नेचुरल हैबिटेट होती है, आवास होता है, और वहाँ पर जो हिस्टोरिकल ऑब्जेक्ट्स होते हैं, या, यानी कि कोई प्री हिस्टोरिक टाइम का या हिस्टोरिक टाइम का कोई भी वहाँ पर मॉन्यूमेंट वगैरह है तो उसको भी वहाँ पर प्रिजर्व किया जाता है, जो ऐतिहासिक धरोहर हमारी होती है। Satpura National Park is the first reserve forest of India. और साथ में यहाँ पर आपको एक पॉइंट नोट कर लेना है कि सतपुड़ा नेशनल पार्क जो था ये हमारे इंडिया का सबसे पहला आरक्षित वन था। ठीक है, सबसे पहला नेशनल पार्क जो था सतपुड़ा नेशनल पार्क ही बना था और सबसे पहले किसी वन को यदि संरक्षित किया गया था तो वह सतपुड़ा नेशनल पार्क ही था। ठीक है, तो आप इसको नोट करके रखें। The finest Indian teak is found in this forest. इस जंगल में भारत की जो सबसे अच्छी सागौन की लकड़ी होती है, टीक का वृक्ष होता है, वह यहाँ पर पाया जाता है। There are more than 100 national parks in India. और आज की तारीख में इंडिया के अंदर 100 से अधिक नेशनल पार्क्स हैं। ठीक है, जगह जगह हर राज्य में कई सारे नेशनल पार्क बनाए गए हैं वाइल्ड लाइफ और लैंडस्केप को प्री हिस्टोरिक या हिस्टोरिक लैंडस्केप और मॉन्यूमेंट्स को संरक्षित करने के लिए।
Rock shelters are also found inside the Satpura National Park. ये जो हमारा सतपुड़ा नेशनल पार्क है इसके अंदर कुछ रॉक शेल्टर्स भी पाए जाते हैं। रॉक शेल्टर वे जगह होती थी जहाँ पर जो हमारे आदि मानव थे, प्री हिस्टोरिक मैन था, वह रहता था, गुफाओं में रहता था वह, तो हम उसे रॉक शेल्टर कहते हैं। These are evidence of prehistoric human life in this jungle. तो जो ये रॉक शेल्टर्स हैं ये इन जंगल में रहने वाले आदि मानवों के सबूत हैं कि वे यहाँ पर रहा करते थे। This give us an idea of the life of primitive people. तो इस तरह से ये हमें एक आइडिया देते हैं हमने इन रॉक शेल्टर्स को क्यों संरक्षित किया गया है। यहाँ पर उनके द्वारा बनाए गए भित्ति चित्र जो दीवारों पर या पत्थरों पर चित्र बनाया करते थे उनकी हमें यहाँ पर जानकारी मिलती है या हमें देखने को मिलते हैं। तो ये हमें क्या देते हैं, प्रीमिटिव पीपल जो रहते थे किस तरह से वे शिकार करते थे, खाना खाते थे, उसके बारे में यहाँ पर काफ़ी चित्र बने हुए हैं। तो उससे हमें आइडिया मिलता है कि प्रिमिटिव पीपल यानी आदि मानव कैसे रहते थे। Rock paintings are found in these shelters. In shelters में रॉक पेंटिंग भी पाई जाती है। A total of 55 rock shelters have been identified in Pachmarhi Biosphere Reserve. तो कुल मिलाकर 55 रॉक शेल्टर्स यहाँ पर आइडेंटिफाई की गई हैं पचमढ़ी biosphere reserve में। Figures of animals and man fighting, hunting. तो यहाँ पर जो चित्र बने हुए हैं उनमें मुख्यतया क्या बनाए गए हैं, एनिमल्स एंड मैन फाइटिंग, जो, अ, जंतु होते हैं और मनुष्य होते हैं वे किस तरह से लड़ाई करते हैं, लड़ते हैं आपस में, हंटिंग करते हैं, एक दूसरे का शिकार करते हैं, डांसिंग, डांस करते हुए, मनोरंजन करते हुए किस तरह से मनोरंजन करते थे, and playing musical instruments और डिपिक्टेड इन this paintings, और वे किस तरह से म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह का यूज करते थे, उन्हें बजाते थे, उसका भी यहाँ पर, अ, जो पेंटिंग्स है उनमें दिखाया गया है। Many tribals still live in this area, और बहुत सारे आदि मानव या आदिवासी लोग अभी भी इन एरियाज में रहते हैं। As children move ahead, they see a board with Satpura Tiger Reserve written on it. तो बच्चे जंगल में जब आगे बढ़ते हैं अपने पंचमढ़ी biosphere reserve में, तो उन्हें आगे एक बोर्ड दिखाई देता है जिसके ऊपर लिखा है Satpura Tiger Reserve. Madhav ji explains that Project Tiger was launched by the government to protect the tigers in the country. तो माधव जी जो कि उनके गाइड हैं बच्चों के साथ और प्रोफेसर अहमद के साथ आगे बढ़ रहे हैं, तो उन्होंने उनको बताया कि हमारी जो इंडिया की गवर्नमेंट है उन्होंने एक प्रोजेक्ट शुरू किया था जिसे हम प्रोजेक्ट टाइगर के नाम से जानते हैं। तो ये प्रोजेक्ट जो है ये बाघों को या टाइगर को अपने देश में संरक्षित करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए लॉन्च हुआ था। The objective of this project was to ensure the survival and maintenance of tiger population in the country. तो इस प्रोजेक्ट का सबसे बड़ा जो मकसद था वह यही था कि जो, अ, बाघ है अपने इंडिया में, टाइगर है, उनके सर्वाइवल को और उनके मेंटेनेंस को यहाँ पर इंश्योर किया जाए, मतलब उनके जीविता को और उनके रख रखाव को यहाँ पर सुनिश्चित किया जाए और साथ ही टाइगर की पॉपुलेशन को भी बढ़ाया जाए, क्योंकि जो टाइगर हैं उनकी संख्या लगातार घटती जा रही थी। Are tigers still found in this forest? तो बुझो कहता है क्या टाइगर अभी भी इस फॉरेस्ट में पाए जाते हैं? I hope I can see a tiger. तो बुझो कहता है कि मुझे आशा है कि मुझे एक टाइगर ज़रूर दिखाई देगा इस जंगल में। टाइगर जैसे कि डायग्राम फिगर 7.4 में दिखाया गया है, ये हमारा टाइगर होता है जिसे हम जनरली बाघ कहते हैं। Is one of the many species which are slowly disappearing from our forest. तो बहुत सारी स्पीसीज में, बहुत सारी प्रजातियों में से टाइगर भी एक वह स्पीसीज है जो हमारे जंगलों से धीरे धीरे गायब हो रहा है, स्लोली डिसअपियरिंग हो रहा है। But the Satpura tiger reserve is unique in the sense that a significant increase in the population of tigers has been seen here. लेकिन हमारा सतपुड़ा टाइगर रिजर्व इस मामले में अनोखा है कि यहाँ पर एक बढ़िया मात्रा में, अच्छी मात्रा में टाइगर्स की पॉपुलेशन पाई जाती है और वे यहाँ पर दिखाई देते हैं। Once upon a time animals like lions, elephants, wild buffaloes and barasingha were also found in the Satpura national park. तो एक समय था जब, जैसे आप डायग्राम में देख पा रहे हैं, नीचे आपके बारहसिंगा और वाइल्ड बफेलो दिखाया गया है। तो एक टाइम था जब जैसे कि शेर होते हैं, बब्बर शेर, जिनके मुंह के आसपास बहुत बड़े बड़े बाल पाए जाते हैं, लायंस होते हैं, बब्बर शेर, एलिफेंट, बड़े बड़े एलिफेंट्स, वाइल्ड बफेलो, जंगली भैंसे जो होते हैं, और साथ में बारहसिंगा जैसे कि आपको इधर डायग्राम में दिखाई दे रहा है, इस तरह के जानवर भी यहाँ पर पाए जाते थे सतपुड़ा नेशनल पार्क्स में। Animals whose numbers are diminishing to a level that they might face extinction are known as endangered animals. तो ऐसे एनिमल्स जिनकी संख्या लगातार कम होती जा रही है और वे एक विलुप्त होने की कगार पर हैं, मतलब वे एक्सटिंक्ट होने वाले हैं। एक्सटिंक्शन का मतलब होता है विलुप्त होना या विलुप्त प्राय जीव जंतु। तो ऐसे एनिमल्स जो कि विलुप्त होने वाले हैं या जिनकी संख्या बहुत कम रह गई है, ऐसे एनिमल्स को हम एंडेंजर्ड एनिमल्स कहते हैं, यानी कि संकट प्राय जीव जंतु कहते हैं। Boojho is reminded of the dinosaurs which become extinct a long time ago. तो यहाँ पर बूजो को डायनासोर की याद आती है जो कि बहुत समय पहले, हजारों लाखों साल पहले क्या हो गए थे, हमारी पृथ्वी से एक्सटिंक्ट हो गए थे, विलुप्त हो गए थे। पहले डायनासोर बहुत बड़े बड़े जीव होते थे, वे पृथ्वी पर काफ़ी संख्या में पाए जाते थे, लेकिन कुछ कारणों की वजह से वे विलुप्त हो गए। Survival of some animals has become difficult because of disturbances in their natural habitat. कुछ जंतुओं का जीवित रहने के लिए वो बहुत मुश्किल हो चुका है क्योंकि उनके जो नेचुरल हैबिटेट है वे काफ़ी मात्रा में, बड़ी मात्रा में डिस्टर्ब हो चुके हैं ह्यूमन एक्टिविटीज़ के द्वारा। Professor Ahmed tells them that in order to protect plants and animals strict rules are imposed in all national parks. तो प्रोफेसर अहमद ने आगे बताया उनको, बच्चों को, कि इन एनिमल्स को और प्लांट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए जो कि एंडेंजर्ड सूची में आ चुके हैं, ऐसे प्लांट्स और एनिमल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, उनको संरक्षित करने के लिए गवर्नमेंट ने काफ़ी स्ट्रिक्ट रूल बनाए हैं और ये सभी नेशनल पार्क में काफ़ी सख्ती के साथ यहाँ पर इनका पालन किया जाता है। Human activities such as grazing, poaching, hunting, capturing of animals और collection of firewood, medicinal plant etc are not allowed. तो ये जो हमारे नेशनल पार्क होते हैं, टाइगर रिजर्व होते हैं, इनके अंदर सभी प्रकार की ह्यूमन एक्टिविटी जैसे चराना घास, चराना जंतुओं को पोचिंग करना, शिकार करना, हंटिंग करना, capturing of animals of collection of firewood या फिर जंतुओं को पकड़ना या जंगली लकड़ी, सूखी लकड़ी कलेक्ट करना, ये सब यहाँ पर बिल्कुल निषिद्ध होता है, बिल्कुल भी अलाउ नहीं होता है। Medicinal plant E T C are not allowed. साथ में यहाँ पर मेडिसिनल प्लांट को भी कलेक्ट नहीं करने दिया जाता है। Are only big animals facing extinction. तो पहले यहाँ पर कहती है कि क्या सिर्फ बड़े-बड़े जो एनिमल्स है, टाइगर, एलिफेंट, ये हमारा वाइल्ड बफेलो, ये सभी एक्सटिंक्शन के कगार पर हैं या कुछ छोटे एनिमल्स भी इस सूची में आते हैं। Madhav ji tells Paheli that small animals are much more in danger of becoming extinct than the bigger animals. तो माधव जी ने पहेली को बताया कि जो छोटे एनिमल्स हैं वे ज़्यादा डेंजर में हैं in comparison to bigger animals. At times we kill snake, frogs, lizard, bats and owls ruthlessly without realizing their importance in the ecosystem. तो हम क्या करते हैं, यदा कदा यानी जब चाहें, जब जो छोटे जानवर होते हैं जैसे कि स्नेक होते हैं, सांप वगैरह होते हैं, फ्रॉक्स होते हैं, लिजार्ड छिपकलियाँ होती हैं, बैट्स यानी चमगादड़ होते हैं, आउल्स उल्लू होते हैं, इनको हम बिना मतलब के ही यदा कदा ऐसे ही मारते रहते हैं और हमें इसका पता नहीं होता है कि इनका हमारे इकोसिस्टम में, हमारा जो इकोसिस्टम है मतलब हम आसपास जहाँ रहते थे, हमारा नेचर हमारे साथ कुछ ना कुछ क्रियाएं करता रहता है, उसको हम क्या कहते हैं, इकोसिस्टम कहते हैं। तो इसमें उनका क्या इंपॉर्टेंस है ये जाने बगैर ही हम उनको मारते रहते हैं। By killing them we are harming ourselves. तो इन छोटे जीवों को मारकर हम क्या करते हैं, अपने आप को हार्म करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं। They might be small in size but their role in the ecosystem can not be ignored. उनकी साइज बहुत छोटी हो सकती है लेकिन उनका जो इकोसिस्टम के अंदर अपने आसपास की जो भी भौगोलिक कंडीशंस है उनके अंदर काफ़ी बड़ा रोल होता है, इंपॉर्टेंट रोल होता है और हम इसको इग्नोर नहीं कर सकते, नज़रअंदाज नहीं कर सकते। They form part of food chains and food webs about which you learn in class 7। तो क्लास सेवन्थ में जैसे आपने पढ़ा था फूड चेन होती है, कौन किसको खाता है, ठीक है। तो जैसे हमारा पेड़ होता है, पेड़ को आपके हिरन खाता है, हिरन को फिर शेर खा जाता है, तो हम उसको फूड चेन कहते हैं। और जब बहुत सारे फूड चेन आपस में उलझ जाती हैं तो हम उसको फूड वेब कहते हैं। इनको आपने क्लास सेवन्थ में लर्न किया है और क्लास टेंथ में आप इसको फिर वापस लर्न करने वाले हैं। तो यहाँ पर एक वर्ड आ रहा है इकोसिस्टम।
बार बार। तो इकोसिस्टम क्या होता है इसको भी थोड़ा जान लेते हैं। An ecosystem is made of all the plants, animals and microorganisms in area along with non-living components such as climate, soil, river, deltas, etc. तो एक इकोसिस्टम जो होता है वह उस क्षेत्र में रहने वाले सभी प्लांट्स, एनिमल्स और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के साथ साथ उस एरिया में जो भी कंपोनेंट्स है, नॉन लिविंग कंपोनेंट्स है, जैसे कि वहाँ की जलवायु, वहाँ की मिट्टी, वहाँ की नदियाँ, डेल्टा, वहाँ पर जो भी आसपास का क्षेत्र है, ठीक है, तो बायोटिक और एबायोटिक यानी कि जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं और नॉन लिविंग चीज़ें हैं, कंपोनेंट्स हैं, उन सभी में आपस में क्या होता है, कुछ इंटर रिलेशनशिप होते हैं। तो वे सब मिलकर क्या बनाते हैं, वहाँ की एक इकोसिस्टम बनाते हैं, ठीक है। तो ये इकोसिस्टम में छोटे-छोटे जीवों का, बड़े जीवों का, सभी का काफ़ी योगदान होता है। तो इन सबको हमें समझना चाहिए। I wonder if there is any record of all endangered species. तो हमने ऊपर देखा कि कई सारी जो स्पीसीज हैं वह एंडेंजर्ड है, मतलब खतरे में है, संकटापन्न है। तो ऐसे जो जीव है क्या इनका कोई रिकॉर्ड रखा जाता है या सिर्फ ऐसे ही हम कहते सुनते हैं? तो यहाँ पर आपका टॉपिक आ जाता है नया red data.
Now we come to our next topic 7.9
Red data book, जो एक लाल किताब है, रेड डाटा बुक है, उसके बारे में हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। Professor Ahmed explains about red data book to the children. Professor Ahmed ने बच्चों को रेड डाटा बुक के बारे में बताना शुरू किया जब बुजो ने पूछा कि क्या इन जो एंडेंजर्ड एनिमल्स होते हैं क्या इनका कोई रिकॉर्ड रखा जाता है। तो यहाँ पर प्रोफेसर अहमद ने रेड डाटा बुक के बारे में बताया। He tells them that red data book is the source book which keeps a record of all the endangered animals and plants. तो उन्होंने बताया कि जो रेड डाटा बुक होती है यह एक सोर्स बुक है जिसके अंदर सभी एंडेंजर्ड एनिमल्स और प्लांट्स दोनों का यहाँ पर रिकॉर्ड रखा जाता है, ठीक है। तो रेड डाटा बुक में सभी एंडेंजर्ड एनिमल्स के नाम और पते होते हैं। Red data book is maintained internationally by an organisation, और यह सिर्फ इंडिया की नहीं होती है, ये वर्ल्ड लेवल पर होती है। इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसको मेंटेन किया जाता है। India also maintains red data book for plants and animals found in India. और इंडिया की भी अपनी एक रेड डाटा बुक है जिसमें इंडिया में पाए जाने वाले प्लांट्स और एनिमल्स जो कि एंडेंजर्ड है, जो कि एक्सटिंक्शन के कगार पर हैं, उनकी यहाँ पर, अ, सूचियाँ रखी जाती हैं और उनका रिकॉर्ड रखा जाता है। Then we come to next point, migration. Migration का मतलब होता है प्रवास। The excursion party then enters deeper into the forest under the guidance of Madhav ji. अब जो एक्सकर्शन पार्टी थी उन्होंने एक्सकर्शन टूर किया था बच्चों ने, तो वह अब फॉरेस्ट के बहुत अंदरूनी भाग में, गहरे भाग में चले जाते हैं और उनके साथ माधव जी हैं गाइड के रूप में। They sit near the tawa reservoir to relax for some time. तो वे एक वहाँ पर जलाशय है, तवा जिसका नाम है, उस तवा रिजर्वायर के पास वे बैठते हैं। Paheli observe some of the birds near the river. पहली ने कुछ बर्ड्स को वहाँ पर ऑब्जर्व किया उस नदी के पास या जिनकी जो रिजर्वायर है, जलाशय है उसके पास। Madhav ji tells the children that these are migratory birds. तो माधव जी ने कहा बच्चों को कि ये जो पक्षी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं ये प्रवासी पक्षी होते हैं, माइग्रेटरी बर्ड्स होते हैं। These birds have flown here from other parts of the world. और ये जो हमारे विश्व के दूसरे भाग होते हैं वहाँ से उड़कर ये पक्षी हजारों किलोमीटर की यात्रा तय करके यहाँ पर आते। Migratory birds fly to far away areas every year during a particular time because of climatic changes. ये जो माइग्रेटरी बर्ड होते हैं ये बहुत दूर, हज़ारों किलोमीटर दूर के एरिया को तय करते हुए, सफ़र को तय करते हुए किसी पर्टिकुलर टाइम में, विशेष मौसम के समय में ये, अ, क्लाइमेटिक चेंजेस के कारण दूसरी जगहों पर जाते हैं या प्रवास करते हैं। They fly for laying eggs. ये अंडे देने के लिए उड़ते हैं। As the weather in their natural habitat becomes very cold and inhospitable. क्योंकि ये जिस जगह पर रहते हैं, जैसे कि हमारे पोलर रीजन होते हैं, साइबेरिया होता है हमारा, वहाँ पर, अ, सर्दियों के दौरान बहुत अधिक ठंड पड़ती है और वहाँ पर बर्फ़ की मोटी चादर जम जाती है, जिस कारण वहाँ की जो नेचुरल हैबिटेट है वह बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाती है और इनहॉस्पिटेबल, मतलब वहाँ पर ये पक्षी जीवित नहीं रह सकते, उनके जो बच्चे होते हैं वहाँ पर मर जाते हैं। इस कारण अंडे देने के लिए ये हमारे इलाकों में आते हैं, क्योंकि सर्दियों में भी हमारे यहाँ कंपेरेटिवली काफ़ी कम सर्दी पड़ती है। Birds who cover long distances to reach another land are known as migratory birds, as Paheli learnt in class 7. तो ऐसे बर्ड जो लॉन्ग डिस्टेंस तय करके, अ, दूसरे एरिया में जाते हैं उनको हम माइग्रेटरी बर्ड या प्रवासी पक्षी कहते हैं, जैसा कि पहली ने क्लास सेवन्थ में पढ़ा था। Then our next topic is 7.11 recycling of paper. हमारा जो paper होता है हम यूज करते हैं नोटबुक्स वगैरह में, बुक्स में, तो इसकी जो recycling होती है, recycling का मतलब होता है पुनर्चक्रण, वो किस तरह से होता है, उसका क्या इंपॉर्टेंस है, उसको यहाँ पर समझना बहुत ज़रूरी है। Professor Ahmed draw attention of the children to another cause of deforestation. तो हमने जैसे, अ, चैप्टर के शुरू में पढ़ा था कि कुछ कारण होते हैं जिनके कारण deforestation हो रहा है, तो उसी में से एक कारण की तरफ प्रोफेसर अहमद ने यहाँ पर बच्चों का ध्यान खींचने की कोशिश की। He tells them that it takes 17 full grown trees to make 1 ton of paper. तो उन्होंने बच्चों को बताया कि एक टन paper बनाने के लिए, कागज़ बनाने के लिए आपको 17 अच्छे हरे भरे फुल ग्रोन विशाल वृक्षों को काटना पड़ता है। मतलब 17 वृक्ष को काट कर आप क्या बना सकते हैं, एक टन paper बना सकते हैं।
Therefore we should save paper. इसलिए हमें क्या करना चाहिए, paper को बचाना चाहिए, क्योंकि एक टन paper के लिए आपको 17 अच्छे हरे भरे वृक्षों को काटना पड़ता है। Professor Ahmed also tells that paper can be recycled 5 to 7 times for use. Professor Ahmed ने यह भी बताया बच्चों को कि paper को हम पुनः चक्रित कर सकते हैं, मतलब जो paper हम यूज कर लेते हैं हम उसको दोबारा वापस रिफाइन करके उसको वापस रिसाइकल कर सकते हैं। It If each student save at least one sheet of paper in a day, we can save many trees in a year. यदि एक बच्चा एक दिन के अंदर एक कागज़ को भी सेव करता है तो हम एक साल के अंदर कई सारे वृक्षों को बचा सकते हैं, कटने से उनको बचा सकते हैं, उनकी लाइफ बचा सकते हैं। We should save, reuse used paper and recycle it. हमें paper को बचाना चाहिए, उसका रीयूज करना चाहिए और जो हमारा paper use में आ जाता है उसको रिसाइकल करना चाहिए, क्योंकि रिसाइकल करने से क्या होगा, पेड़ कटने से बच जाएंगे। By this we not only save trees but also save energy and water needed for manufacturing paper. तो इसके द्वारा, recycling के द्वारा हम सिर्फ ना सिर्फ पेड़ों को बचा रहे हैं, साथ में हम एनर्जी और वाटर को भी बचा रहे हैं, जो कि, अ, paper को बनाने के लिए, उसके संश्लेषण के लिए हमें ज़रूरत होती है। Moreover the amount of harmful chemicals use in paper making will also be reduced. इसके अलावा हम जब paper बनाते हैं तो उसमें कई सारे हार्मफुल केमिकल्स का, ब्लीचिंग एजेंट्स का यूज होता है, जो कि, अ, पानी के साथ बहकर नदियों में, तालाबों में जाते हैं और प्रदूषण, पॉल्यूशन क्रिएट करते हैं। तो उस चीज़ों को भी हम यहाँ पर, अ, बच सकते हैं और हम paper की जो मात्रा होती है उसको भी हम रिड्यूस कर सकते हैं और पेड़ों को कटने से भी बचा सकते हैं। Is there any permanent solution to the problem of deforestation? तो मुझे यहाँ पर कह रहा है कि क्या कोई परमानेंट सॉल्यूशन है, ये जो हमारे जंगलों की कटाई हो रही है इनको बचाने के लिए क्या कोई परमानेंट सॉल्यूशन हो सकता है? तो and our next topic is 7.12 reforestation, यानी कि वनों को पुनः लगाना। Professor Ahmed suggested that the, uh, answer to deforestation is reforestation. तो प्रोफेसर अहमद ने यहाँ पर सुझाव दिया कि डिफॉरेस्टेशन से बचने के लिए या डिफॉरेस्टेशन को कम करने के लिए जो प्रश्न किया गया है उसका आंसर है reforestation, यानी कि यदि आप वन काट रहे हैं तो वापस वनों को लगा भी दीजिए। Reforestation is restocking of the destroyed forest by planting new trees. Reforestation का मतलब होता है कि नए वृक्षों को लगाना और जो, अ, फॉरेस्ट डिस्ट्रॉय हो चुके हैं उनको वापस रीस्टॉक करना। The planted trees should generally be of the same species which were found in that forest. तो जो नए प्लांट्स हम लगाएंगे वे उसी स्पीसीज के होने चाहिए जो पहले वहाँ पर पाए जाते थे, क्योंकि अगर आप नई स्पीसीज वहाँ पर लाकर लगाएंगे तो हो सकता है क्लाइमेटिक कंडीशंस के कारण वे वहाँ पर ना चले। तो जो पहले की स्पीसीज थी उसी के अनुसार यहाँ पर वृक्षों को लगाना चाहिए। We should plant at least as many trees as we cut. तो जितने पेड़ हम काटते हैं कम से कम उतने पेड़ हमें ज़रूर लगाने चाहिए। Reforestation can take place naturally also, और reforestation प्राकृतिक रूप से भी हो सकता है।
If the deforested area is left undisturbed, it re-establishes itself. यदि जो डिफॉरेस्टेड एरिया होता है, यानी कि जहाँ पर जंगल की कटाई हो चुकी है, उस एरिया को आप बिल्कुल अनडिस्टर्ब छोड़ दीजिए, वहाँ पर सभी लोगों की आवाजाही बंद कर देते हैं, तो वह अपने आप क्या हो जाता है, री एस्टेब्लिश हो जाता है, मतलब वापस वहाँ पर जंगल अपने आप बन जाता है। In natural reforestation there is no role of human beings. और जो नेचुरल reforestation होता है, प्राकृतिक रूप से जब वन लगता है तो उसमें ह्यूमन बीइंग का कोई रोल नहीं होता है। We have already caused tremendous damage to our forest. हमने पहले से ही हमारे जंगलों को बहुत भारी मात्रा में डैमेज पहुंचाया है, उनको नुकसान पहुंचाया है। If we have to retain our green wealth for future generations, plantation of more trees is the only option. तो यदि हम अपने जो आने वाली भविष्य की पीढ़ियां हैं, फ्यूचर जनरेशन है, उनको हम थोड़ी हरियाली दिखाना चाहते हैं, या अभी हमारे पास जितने भी पेड़ पौधे हैं इनके बारे में उनको दिखाना चाहते हैं, तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज का प्लांटेशन करना ज़रूरी है और सिर्फ एकमात्र यही उपाय यहाँ पर बचता है। Professor Ahmed told them that in India we have the Forest Conservation Act. Professor Ahmed ने बच्चों को बताया कि इंडिया में हमारे पास वनों के लिए, उनको बचाने के लिए वन संरक्षण अधिनियम है, फॉरेस्ट CONSERVATION ACT है। This act is aimed at preservation and conservation of natural forest and meeting the basic needs of people living in और नियर द फॉरेस्ट। तो ये जो एक्ट है हमारा, ये एक्ट क्या करता है, जो हमारे फॉरेस्ट है उनके प्रिजर्वेशन और कंजर्वेशन, उनके सुरक्षा के लिए, उनके संरक्षण के लिए ये फॉरेस्ट काम करता है। और जो इन जंगलों में जो लोग रहते हैं उनकी बेसिक नीड्स को भी इसको ध्यान में रखा जाता है। After some rest, Madhavji asked the children to start heading back because it is not advisable to stay in the jungle after sunset. तो माधव जी ने जब उन्होंने रेस्ट कर रहे थे तवा रिजर्वायर के पास, तो माधव जी ने कहा कि अब काफ़ी रेस्ट हो चुका है, अब हमें वापस चलना चाहिए, क्योंकि जंगल में सनसेट के बाद, सूर्यास्त के बाद वहाँ पर रहना एडवाइजेबल नहीं होगा या समझदारी वाला बात नहीं होगी। On getting back, Professor Ahmed and the children thank Madhav ji for guiding them through this exciting experience. तो जब मैं वापस लौटने लगे तो प्रोफेसर अहमद ने और सभी बच्चों ने माधव जी को, जो कि उनके गाइड थे, उनको थैंक किया, उनको धन्यवाद दिया कि उन्होंने उनका जो एक्साइटिंग एक्सपीरियंस था, उनका जो एक्सकर्सन टूर था, उसमें उन्होंने उनका बहुत अच्छा साथ दिया और उनको बहुत अच्छी जानकारी दी। इसके लिए सभी ने उनको थैंक्स दिया। तो इस तरह से हमारा जो चैप्टर है वह यहाँ पर ख़त्म होता है और आप यहाँ पर अच्छे से समझ गए होंगे कि हमारे जो फॉरेस्ट होते हैं, वाइल्ड लाइफ होती है, नेचुरल हैबिटेट्स होती हैं, इनको बचाना क्यों आवश्यक होता है। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट पार्ट में, जिसमें हम आपकी एक्सरसाइज सॉल्यूशन करने वाले हैं। टोटल यहाँ पर टेन क्वेश्चन है, तो टेन क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। और आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी दबा लें। ओके, थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।